osaur आज में आपको सिल्वार के कुंदे और पोहुंचे के बीच में क्यों पॉक्ट लगाना सिखाओंगी तो मेरे जो कस्टमर हैं उन्होंने कहा था कि मैंने सिल्वार की बेल्ट में 최क कुंदे है् God तो ठीक है, दो कुंदे मैंने जोड लिये हैं, और ये दो कुंदे मैंने नहीं जोड़े हैं, इसको pocket लगाने के बाद में जोड़ेंगे, ठीक है, इसको side में रख देते हैं, तो ये दिखे, ये सलवार है, इसके दो कुंदे attach किये हुए हैं, और ये पोंचे हैं, ठीक है, तो इसको हम ऐसे अलग कर लेंगे मतलब खोल लेंगे, सिंगल कर लेंगे तो ये हमने pocket लगानी है इसमें, साड़े तेरा इंच की pocket है, ठीक है, इसकी चुड़ाई हमने लेनी है, साथ इंच की तो ये जो, ये दिखे जॉइंट है पूरा कपड़ा, तो साड़े तेरा इंच हमने ली, इस तरीके से मतलब पूरी 27 इंच इसकी लेंथ ली है हमने, तो side में इसको इस तरीके से जोड देंगे ठीक है, ये हमने slide लगा दी है, आब pocket को इस तरीके से दिखे खोलेंगे ये नीचे से बंद है अगर आपकी ये joint नहीं है तो नीचे से आप slide लगा करके joint कर दे, ठीक है, इस तरीके से हमने pocket तयार कर ली, और ये हमारी जो सलवार का पोंचा है ये दिखी, ये कुंदा है, ठीक है ये कुंदा है जो हमने joint कर रखा है और ये हमारा जो सलवार का पोंचा है, तो इस तरीके से हमने सलवार की उल्टी side हमने उपर की तरफ लेनी है, और ये जो हमने pocket ली है इसको हमने इस तरीके से रखना है जो खुली side है, वो बाहर की तरफ रहनी चाहिए, ये वली खुली side बाहर की तरफ रहनी चाहिए और बंत साइड हमने अंदर की तरफ रखनी है, तो इस तरीके से हमने पोंचे को पोकेट के उपर रखना है, सलवार की उल्टी साइड बार बार कहा है, सलवार की उल्टी साइड उपर ही होनी चाहिए, ठीक है, तो इस तरीके से हम रखेंगे, और दो इंच का हम उपर से मार् हम छोड़ोड़ेंगे और जितना आपने पॉकेत में आसानी से रिचा उतना निशान लगा लेना है तो मैंने 5 इंच पर निशान लगाया है तो इस तरीके से हम इसको स्टिच करना शुरू करेंगे तो इस तरीके से हमने स्टिच करना ध hedge तो इस तरीके से हमने यहां पर सिलाई लगा दी है अब इसके जो कॉर्णर है वहां पर हम कट लगा देंगे तो इस तरीके से हमने कॉर्णर पर कट लगा देना है और यह जो पोकेट है हमने पोकेट को सिलवार की जो उल्टी साइड है उस तरफ हमने इसको अच्छे से सेट क कर लेना है। थीक है । इस तरीके से हमने सैट करते हुए और उपर हम वीडिद एंगे ताकि यूप स्पटब्स सिर्ट ajाए इति-श्या बीदान लगानीий और वॉजब हम bill के फिनिशिंग लीडिया चैनले कि आजाती है तो इससे हम इस एकी बएक की और जो पलाजो है उसे भी आप इससी तरीके से फॉकंट बना करके लड़ा सकते हैं ठीक है यह जो उल्टी साइड है।्स यह मारी अंदर्ग्राउंड हो जाएगी अंदर की तरफ चलिगी और इस तरीके से महा हैँ को सेट पॉकेट से पहले नहीं जोड़ने हैं जब पॉकेट लग जाए उसके बाद ही हमने जोड़ने हैं तो पॉकेट आप ध्यार रखेंकिए आपने सीधी साइड मतलब नीचे रखनी है और उल्टी साइड आप उपर की तरफ रखेंगे तो इस तरीके से आपने सिलाई लगा देनी है तो यह देखिए मैंने सिलाई लगा दी है और पॉकेट जो बन के तयार हो गई है ठीके यह देखिए असानी से हाथ जा रहा है अंदर पॉकेट के और उल्टी साइड भी मैं दिखा देती हूँ यह देखिए कितनी फिनिशिंग से पॉकेट लगी है और यह कुंदे और पॉंचे के बीच में लगी है बैल्ट में नहीं लगी है मेरे जो कस्टमर थे उन्होंन इसकी फिनिशिंग बताएंगी कैसी आई है तो यह देखिए मतलब पूरी सलवार मैंने स्टिच कर दी है कुंदे भी जोड लिए है अब इसमें हमने नीचे पॉंचे बनाने है और उपर बैल्ट लगानी है ठीक है तो इस तरीके से आप इसको जोड सकते हैं तो मैं आपको बैल्ट लगा करके भी बताऊंगी इसकी लुक कैसे आई है ठीक है तो यह देखिए फ्रेंट्स मैंने बैल्ट भी लगा दी है और यह पॉकट भी देखिए कितनी अच्छी से लगी है और मैं आशा करती हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और आप ही इस तरीक इसको बना सकते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कमेंट करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा थैंक्स फॉर वाचिंग